कांगड़ा किला हिमालय की सुरम्य तलहटी के बीच स्थित कांगड़ा किला भारत के समृद्ध और उथल पुथल भरे इतिहास का प्रमाण है। जटिल नक्काशी से सजी इसकी भव्य पत्थर की दीवारें साम्राज्यों के उत्थान और पतन, तलवारों के टकराव और अनगिनत कहानियों की फुसफुसाहट की गवाह रही है। कांगड़ा किले की सटीक उत्पत्ति रहस्य में डूबी हुई है। स्थानीय पौराणिक कथा के अनुसार इसके निर्माण का श्रेय प्राचीन राजपूत वंश कटोच राजवंश के सुशर्मा चंद को दिया जाता है। हालाँकि सबसे पहला ऐतिहासिक रिकॉर्ड चौथी शताब्दी ईसा पूर्व का है, जब किले का उल्लेख महाकाव्य महाभारत में शक्तिशाली त्रिगर्त साम्राज्य के गढ़ के रूप में किया गया था। कांगड़ा किला सत्ता के उतार चढ़ाव का गवाह रहा है, जब विभिन्न साम्राज्यों ने भारतीय उपमहाद्वीप के इस रणनीतिक प्रवेश द्वार को नियंत्रित करने की कोशिश की तो अनगिनत बार हाथ बदलते रहे। दस सौ नौ ईस्वी में यह किला तुर्क विजेता महमूद गजनवी के हाथों में गिर गया, जिसने प्रसिद्ध रूप से भारत की संपत्ति लूटी थी। किला विवाद का विषय बना रहा, जिसे दिल्ली सल्तनत, मुगलों और सिखों सहित लगातार शासकों ने चाहा। 1620 में मुगल सम्राट जहांगीर अंततः किले पर कब्जा करने में कामयाब रहा और इसे मुगल प्रभुत्व के अधीन कर दिया गया। मुगलों ने कांगड़ा किले पर एक अमिट छाप छोड़ी, इसकी दीवारों के भीतर अलंकृत महलों, उद्यानों और मस्जिदों का निर्माण किया। इस अवधि में किले का एक महत्वपूर्ण प्रशासनिक और वाणिज्यिक केंद्र में परिवर्तन भी देखा गया। हालाँकि कांगड़ा किले पर मुगलों का शासन अल्पकालिक साबित हुआ। अठारहवीं शताब्दी में महाराजा रणजीत सिंह ने के नेतृत्व में सिख साम्राज्य की बढ़ती शक्ति ने मुगल वर्चस्व को खतरे में डाल दिया। कई लड़ाइयों के बाद सिखों ने 1809 में कांगड़ा किले पर नियंत्रण हासिल कर लिया, जिससे किले के इतिहास में एक नए अध्याय की शुरुआत हुई। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत में विस्तार ने उन्हें सिख साम्राज्य के साथ संघर्ष में ला दिया, जिसकी परिणति एंग्लो सिख युद्धों में हुई। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध में सिखों को पराजित करने के बाद अंग्रेजों ने 1846 में कांगड़ा किले पर कब्जा कर लिया। अंग्रेजों ने किले को एक महत्वपूर्ण सैन्य चौकी के रूप में उपयोग करना जारी रखा, जब तक कि 1905 में विनाशकारी भूकंप ने इसकी संरचनाओं को गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त नहीं कर दिया। बाद में किले को छोड़ दिया गया और इसके खंडहर आज भी इसके गौरवशाली अतीत का मार्मिक याद दिलाते हैं। समय की मार और अपेक्षा के बावजूद कांगड़ा किला एक मनोरम दृश्य बना हुआ है। इसकी भव्य दीवारें और पुराने गढ़ चुपचाप बीते हुए कहानियों की को सुनाते हैं। किले के भूल भुलैया गलियारे और छिपे हुए कक्षों के भीतर वास्तुशिल्प चमत्कारों का खजाना खोज का इंतजार कर रहा है।
जटिल नक्काशी और मूर्तियों से सुसज्जित किले के मंदिर क्षेत्र की गहरी जड़ें जमा चुकी आध्यात्मिकता के प्रमाण के रूप में खड़े हैं। भव्य प्रांगण जो कभी गतिविधियों में भरे रहते थे, अब अतीत की फुसफुसाहट से गूंजते हैं। आज कांगड़ा किला लचीलेपन के प्रतीक के रूप में खड़ा है। इसकी दीवारें इस क्षेत्र के उथल पुथल भरे इतिहास की गवाही देती है। यह एक ऐसी जगह है जहाँ युद्धों की गूंज और प्राचीन पौराणिक कथाओं की फुसफुसाहटें आपस में जुड़ती है, जिससे अतीत का आभास होता है। जैसे ही पर्यटक इसके खंडरों में घूमते हैं, वे किले की भव्यता और रहस्य की आभा से मोहित हुए बिना नहीं रह पाते। कांगड़ा किला एक ऐसी जगह है जहाँ इतिहास जीवंत हो उठता है, एक ऐसी जगह जहाँ अतीत उन लोगों को अपनी कहानियाँ सुनाता है जो सुनना चाहते हैं। किले से जुड़ी और भी जानकारी और भी किले के बारे में जानने के लिए हमारे videos देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें।